इस क्लास में चर्चा की थी जिसके बारे में kinetic energy of system of particles। ठीक है बच्चों, अच्छा ये अगर आ गई है तो अब हम आ, इसका यूज़ जो है वो भी देखेंगे, बट अभी नहीं, थोड़े समय बाद हम देखेंगे। टू पार्टिकल सिस्टम में इसका यूज़ बहुत ज़बरदस्त होता है, ठीक है, वहाँ पर जा कर के हम इस चीज़ को देखेंगे और फिर मज़े करेंगे। ठीक, ध्यान से सुनिएगा। अभी हम आगे बढ़ रहे हैं बच्चों और हम देखने जा रहे हैं dynamics of system of particles. Dynamics of system of particles, dynamics of system of particles, ठीक, dynamics of system of particles. Dynamics of system of particle क्या होता है भाई? Dynamics of system of particle का मतलब अगर सिस्टम ऑफ पार्टिकल पर कोई फोर्स लग रहा है तो उसको कैसे टैकल करेंगे। ठीक, तो उसको समझने के लिए पहले हम वो इक्वेशन लिखते हैं जो हम पहले सीख चुके हैं। सिस्टम का मोमेंटम अगर आपको याद हो तो P one plus P two plus P three and so on, या और ये किसके बराबर था, एम वी सी के बराबर था। ये अभी भी थोड़ी देर पहले भी दिखाया है हमने। तो बच्चों D P system by D T अगर मैं करूं, डिफ्रेंशिएट करूं इस चीज़ को, तो यहाँ से क्या आएगा, D P one by D T, ये रुकिएगा जरा, हाँ, D P one by D T plus D P two by D T plus D P three by D T and so on, और ये बराबर हो जाएगा m into D V C by D T. ये आ गया। ठीक बच्चों, इतनी वैल्यू समझ में आ गई। अच्छा, यहाँ तक क्लियर है। अच्छा, पार्टिकल के लिए हमने पढ़ा है बच्चों, पार्टिकल के लिए हमने पढ़ा है कि D P one by D T एक पार्टिकल के लिए, तो यार ये तो मतलब इसको थोड़ा और सही कर दूं, एक पार्टिकल के लिए बताओ क्या होगा, पार्टिकल का मास तो चेंज होना नहीं है बच्चों, तो d by D T of M V अगर मैं बोलूँ M V one, M one V one, तो एम वन बाहर आ गया, d V one by D T भी तो लिख सकते हैं इसको ना, मतलब M one A one plus M two A two plus M three A three and so on, बराबर इसको ये भी लिख सकते हैं total M into A C M कहा जा सकता है ना बे। सही है क्या? नहीं समझ में आ रहा लग रहा है आ रहा है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे की कहानी ये है कि अगर मैं बात करूं आ, कि M one A one, अगर मैं बात करूँ frame is inertial, frame is inertial, तो ये न्यूटन सेकेंड लॉ होल्ड करेगा, तो ये एफ वन नेट के बराबर होगा कि नहीं होगा, प्लस ये एफ टू नेट के बराबर होगा कि नहीं होगा, ऐसे ये वाला एफ थ्री नेट के बराबर होगा कि नहीं होगा नेट, ठीक है, बराबर एम ए सी एम, ठीक। अच्छा जरा इमेजिन करो, अगर मैं यहाँ पर सिस्टम ऑफ पार्टिकल ऐसा लेता हूँ, जैसे मान लो ये है प्लस क्यू चार्ज, ये है माइनस क्यू चार्ज, ठीक है, क्यू वन ले लेते हैं बच्चों, ठीक, और यहाँ पर मान लो प्लस क्यू टू चार्ज है, ठीक, ये तीन चार्ज पार्टिकल्स का एक सिस्टम है। अब क्यू वन और क्यू टू के बीच लगने वाला फोर्स ऐसे आएगा, आएगा ना, इस तरीके से आएगा, और क्यू वन और माइनस क्यू वन के बीच लगने वाला फोर्स इस तरीके से आएगा। प्लस मैंने क्या किया, एक एक्सटर्नल फोर्स एफ और अप्लाई कर दिया, यहाँ पर एक एक्सटर्नल फोर्स एफ और अप्लाई कर दिया। तो अगर मैं इस पार्टिकल पर बोलूँ तो कितने तरीके के फोर्स लग रहे हैं, मैंने सिस्टम तीनों को मिला के लिया है, तो एक्सटर्नल अलग लग रहा है और ये दो भाई लोग इसके इंटरनल अलग लगा रहे हैं, ठीक है। तो क्या मैं कह सकता हूँ वन पार्टिकल पर लगने वाले फोर्स को इन जनरल दो पार्ट में ब्रेक जा, ब्रेक किया जा सकता है, एफ वन पर जो एक्सटर्नल लग रहा है और एफ वन पर जो इंटरनल लग रहा है बच्चों, ठीक। इसी तरीके से एफ टू पर जो एक्सटर्नल लग रहा है और एफ टू पर जो इंटरनल लग रहा है, ब्रेक कर दिया मैंने, बराबर। अब क्या करें, सारे एक्सटर्नल वालों को समेशन कर दें, तो एफ एक्सटर्नल का समेशन और सारे इंटरनल वालों का समेशन कर दें, इंटरनल का समेशन। इंटरनल फोर्सेस की डेफिनेशन याद करिए, मैंने आपको बता चुका हूं मैं। इंटरनल फोर्सेस वो होते हैं जिनके एक्शन और रिएक्शन सिस्टम के ही किसी पार्ट पर लगते हैं। इसका मतलब सारे इंटरनल फोर्सेस का समेशन करें करूंगा तो अगर कोई फोर्स आया है तो उसका रिएक्शन कंपलसरी आएगा, और रिएक्शन कंपलसरी आया तो न्यूटन थर्ड लॉ से एक्शन और रिएक्शन का समेशन जीरो होता है। इसका मतलब इंटरनल फोर्सेस का समेशन जीरो होना चाहिए। That means D P system by D T बच्चों टोटल नेट एफ एक्सटर्नल के बराबर होता है, इसको नेट एफ नेट एक्सटर्नल भी कह सकते हैं, ठीक है। और साइमल्टेनियसली इसको हम लोग एम ए सी एम भी कह, कह सकते हैं। तो फाइनल इक्वेशन हमारे पास क्या आई, डी पी किसी भी सिस्टम का rate of change of momentum, particle के लिए नहीं, पार्टिकल अब यहाँ के लिए आ रहा हूँ सिस्टम ऑफ पार्टिकल के लिए, लेकिन कोइंसिडेंटली ये वैसे ही इक्वेशन आ रही है जैसे कि हमने पढ़ी थी पार्टिकल के लिए, याद करिए, आ रहा है ना, किसके बराबर होता है, एफ एक्सटर्नल के बराबर, एफ एक्सटर्नल बराबर एम ए सी एम। अच्छा एक बात बताइए, अगर एम मास का एक पार्टिकल होता बच्चों, सिस्टम ऑफ पार्टिकल नहीं, एक पार्टिकल होता और उस पर सेम फोर्स लगाते हैं, same force on a particle, of mass m, तो उसके लिए इक्वेशन क्या लिखते हैं? क्या यही लिखते हैं, एम ए लिखते बस। क्या मैं कह सकता हूँ इन दो इक्वेशन को अगर कंपेयर कर लो तो ए बराबर ए सी एम आ रहा है, आ रहा है। अब याद करो Centre Of Mass की डेफिनेशन जो मैंने लिखवाई थी। Centre Of Mass बॉडी का वो पॉइंट है जिसका एक्सेलरेशन वही होता है जो सेम मास के एक पार्टिकल का होता under the application of same forces. आ गया ना सेम डेफिनेशन, ठीक। वो जो डेफिनेशन लिखवाई थी वो आ गई ना भाई लोग, क्लियर है। जैसे मैं एक बात बताता हूँ, जरा इंटरेस्टिंग बात सुनिएगा, इससे बड़ा बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल्स बताता हूँ। पहला एग्जाम्पल, मान लीजिए ये एक रॉड है, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल प्लेन पर रखी है। किस पर रखी है बच्चों? हॉरिजॉन्टल प्लेन पर रखी है, ठीक। मान लीजिए एक केस में यहाँ पर फोर्स लगाया एफ not बच्चों, सेम रॉड है, एक केस में यहाँ फोर्स लगाया एफ not और एक केस में हमने यहाँ पर फोर्स लगाया एफ not. ये हॉरिजॉन्टल प्लेन पर है, मास है एम, मास है एम, मास है एम, ठीक। फ्रिक्शनलेस प्लेन है, मान लीजिए म्यू बराबर जीरो है। Centre Of Mass रॉड के सेंटर पे है, बताइए किस केस पे सेंटर का एक्सेलरेशन ज़्यादा होगा, बताइए। सेम होगा तीनों में इक्वल? हाँ, क्योंकि एफ एक्सटर्नल बराबर एम ए सी एम जो इक्वेशन आई है उसमें क्या ये आया है कि फोर्स लगना कहाँ चाहिए, ये तो नहीं आया ना बच्चों, है ना। तो इसका मतलब अगर मैं उस इक्वेशन से देखूं तो एफ not बराबर M A C M, A C M equals to F naught by M. तीनों केस में एफ not same है, तीनों केस में मास सेम है, यानी कि एक्सेलरेशन सेम आएगा। ठीक है बच्चों, क्या आवाज़ मेरी क्लियर आ रही है बच्चों आप सभी को? आवाज़ में कोई दिक्कत तो नहीं है? चलिए कुछ एप्लीकेशन देखते हैं एफ एक्सटर्नल बराबर एम ए सी एम के। Net M A C M, ठीक है, जरा देखना इस पर सीधा सीधा क्वेश्चन ही पूछूंगा मैं और कुछ नहीं पूछूंगा आपसे, आप क्वेश्चन बताइए, ठीक है। क्वेश्चन तो मैं बताऊंगा, सॉरी, आप उसका सोल्यूशन बताइए। बच्चों ये एक एटवुड मशीन है, ये एम वन मास है, ये एम टू मास है, ठीक। सिस्टम आप लीजिए, M one plus M two plus string, ठीक है। एफ एक्सटर्नल आपको पता है, देख लीजिए क्या होंगे। Find A C M by applying F external बराबर एम ए सी एम, ये अप्लाई करके ये ए सी एम निकालिए, ठीक। चलिए ये सवाल किया हुआ है बस दूसरे मेथड से। बहुत बढ़िया हार्दिक, तुम्हें ये बात याद आ गई और ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। याद आना इस बात का बहुत ज़रूरी है। हाँ तो ज़रा ध्यान से सुनिए भाई, दूसरा मेथड क्या है, सिस्टम क्या लिया है, M one plus M two plus string, ठीक है। इस सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स देखिए क्या कौन कौन से लग रहे हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। एक तो गुरुजी लग रहा है एम वन जी, एक लग रहा है एम टू जी, ठीक है। अच्छा यहाँ पर ये पुली भी तो लगाएगी फोर्स बच्चों, ऐसे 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 लगाएगी ना पुली थ्रेड पर, हाँ लेकिन पुली तो बैलेंस है, तो पुली पर भी तो नीचे की ओर लगेगा, ऐसे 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 ऐसे। फिर पुली क्यों नहीं नीचे जा रही है, क्योंकि ये वाला टेंशन संभाल रहा है और ये है टू टी जो हमें पता है, याद करिए, सीख चुके हैं। इसका मतलब इसका मतलब अगर मैं इसको सिस्टम चूज करता हूँ जो मैंने लिखा है, उस सिस्टम पर कौन कौन से एक्सटर्नल फोर्स लग रहे हैं, ऊपर लग रहा है बच्चों टू टी और नीचे लिख रहा है M one plus M two G. Anmol बताओ बेटा क्या बात है, टू टी ऊपर M one plus M two G नीचे। ए सी एम मान लेता हूँ नीचे की ओर, तो इक्वेशन क्या लिखूंगा बच्चों, M one plus M two G minus two T equals to M one plus M two into A C M. ये आ गया Centre Of Mass का एक्सेलरेशन, ठीक है। चलिए वैल्यू वैल्यू डाल दें बच्चों, डाल के देखते हैं। तो M one plus M two into G minus two, इसकी वैल्यू मैंने याद करने के लिए आपसे कई बार कही है। फाइनली ये four M one M two upon M one plus M two into G आ जाता है और ये आ गया M one plus M two into A C M, ठीक। यहाँ से ए सी एम की बच्चों वैल्यू क्या आ रही है चेक करिए। यहाँ से ए सी एम की वैल्यू आती है M one plus M two का whole square minus four M one M two divided by M one plus M two का होल स्क्वायर, यही आ रहा है इंटू जी। और ये वैल्यू खत्म होती है कहाँ पर आकर के, M one minus M two upon M one plus M two का होल स्क्वायर इंटू जी। देख लीजिए बच्चा पार्टी, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिए। निकुंज शर्मा कौन सी क्लास में है बेटा आप, निकुंज शर्मा जी?
ठीक है। अब मैं आपको बच्चों एक और मेथड दिखाता हूँ, एक और एक क्वेश्चन, जरा ध्यान दीजिए बच्चों। यहाँ पर एक रिंग है, यहाँ पर एक थ्रेड है, ये है रिंग जो कि ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही है, ठीक है। अच्छा, अब इस रिंग की आधी रिंग की मैं एफ बी डी बनाने जा रहा हूँ, ठीक। हाँ कर सकते हो अनमोल, बिल्कुल कर सकते हो। ध्यान से सुनना, इस रिंग में टेंशन पूछा गया, फाइंड टेंशन, फाइंड टी। याद है एस सी वी का सॉल्व एग्जाम्पल बारह है, ये ये वाला क्वेश्चन एस सी वी का सॉल्व एग्जाम्पल नंबर बारह है कि एक रिंग है, उसको ओमेगा से घुमा दिया, इसका मास है रिंग का एम, तो बताइए आप इसमें कितना टेंशन डेवलप होगा। याद आया क्वेश्चन? ठीक है। अब मैं इस क्वेश्चन को आज एफ एक्सटर्नल बराबर एम ए सी एम की मदद से करने जा रहा हूँ, देखना मज़ा आने वाला है आपको। इसका मास बच्चों M A M by two होगा, यहाँ पर टेंशन टी, यहाँ पर टेंशन टी होगा कि नहीं होगा? ठीक, तो टू टी की वैल्यू बच्चा क्या लिख सकते हैं, टू टी बराबर एम ए सी एम। अच्छा ये बताइए बच्चों, अगर ये रिंग ओमेगा से घूम रही है तो यहाँ से two R by pi distance पर इसका सेंटर है, two R by pi distance पे इसका सेंटर है, ये भी ओमेगा से घूम रहा होगा, घूम रहा होगा कि नहीं, ये ऐसे घूम रहा होगा कि नहीं घूम रहा होगा? ठीक, इसका मतलब सर्कुलर Motion कर रहा होगा, और सर्कुलर Motion करते समय एक्सेलेरेशन तो आपको पता ही कितना होता है। हाँ, जो रेडियस है ना, अगर वो आर है तो आर ओमेगा स्क्वायर एक्सेलेरेशन होता है ना बच्चा पार्टी। तो क्या लिखोगे, टू टी बराबर एम बाई टू मास हो गया, ए सी एम ए सी एम बे Centre Of Mass का एक्सेलरेशन, ठीक है, आर ओमेगा स्क्वायर. अच्छा एम बाई टू, are की वैल्यू बोलो two R by pi omega square, ये टू से टू कैंसिल, और आप चेक कर लीजिए ये ही आंसर आता है एस सी वी के उस क्वेश्चन का। देख लीजिए, कोई डाउट आए तो पूछ लीजिए। ये है क्वेश्चन, वाह। कोई डाउट बच्चों? डाउट है तो पूछ लीजिए, वरना मैं आगे बढ़ता हूँ। डन।
नहीं अभी डाउट, ठीक है, डाउट नहीं है, आर्यन राज ने कहा। चलिए जी, तो फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। ठीक, एक क्वेश्चन आपको देता हूँ, जरा क्वेश्चन वन नोट करिए। क्वेश्चन वन है ये, सर आप मैकेनिक्स ख़त्म होने के बाद ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स का कोर्स लाओगे यूट्यूब पर? बताओ यार, इलेक्ट्रो ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स पढ़ाऊँ या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से शुरू करूँ, बताओ क्या करा जाए, आप लोग बताओ। हम्म क्वेश्चन लिखिए, Bomb A is projected bomb A is projected above the ground above the ground with velocity with velocity u at an angle theta. Pride batch जो आज स्टार्ट हुआ उसके टेस्ट में पहले ऑप्टिक्स है सिलेबस में। बिल्कुल सही बात है, प्राइड बैच में पहले ऑप्टिक्स है, सही कह रहे हो तुम। Bomb A is projected above the ground with velocity u at an angle theta, ठीक, from horizontal from horizontal. Bomb explodes bomb explodes at maximum height height into two parts into two parts B one and B two of equal mass of equal mass. ठीक भाई, if B one falls freely from highest point highest point then find where B two will reach two will reach on the ground on the ground. ठीक, शुरू हो जाइए।
अच्छा चलो फिर इस क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनना, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आसान बहुत है लेकिन इससे रिलेटेड थ्योरी जो मैं बताने जा रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक, ध्यान से सुनिएगा। एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन कुछ होता है, कभी बताऊंगा, मौका लगेगा, अभी तो फिलहाल यहाँ फोकस करना बच्चों। तो ये है ग्राउंड, ठीक है, इस ग्राउंड पर एक पार्टिकल को फेंका गया, ध्यान से सुनना। जब ये हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंचा तो दो पार्ट में ब्रेक हो गया, ठीक, दो पार्ट में ब्रेक होकर के एम बाई टू और एम बाई टू के दो पार्ट हैं। एक फ्री फॉल करना शुरू करता है, मतलब उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, ज़ीरो। इसका मतलब कहाँ गिरेगा, मैक्सिमम हाइट वाले पॉइंट पर, या ये कह सकते हैं रेंज के आधे पे गिरेगा। ये पूछ रहा है कि दूसरा पार्टिकल बताइए कहाँ गिरेगा। ध्यान से सुनिएगा, ये बताइए कि इनका Centre Of Mass, इनका Centre Of Mass वैसे ही चलेगा अभी भी, अभी भी जैसा कि एक पार्टिकल चलता under the application of same forces, ठीक है। अच्छा, जब ये भाई साहब ध्यान दीजिएगा, ये भाई साहब जो हैं जब यहाँ पर आ रहे होंगे, जब ये भाई साहब यहाँ आ रहे होंगे, इस जगह आ रहे होंगे, इस जगह आ रहे होंगे, तो इस जगह आने पर ध्यान से सुनना मेरी बात, इनकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी बोलिए जीरो, सॉरी इनकी वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी बोलिए जीरो, और इसका भी वर्टिकल कंपोनेंट जीरो, सहमत है इस, और दोनों को सेम हाइट ट्रेवल करनी है नीचे जाने के लिए, इसका मतलब दोनों को टाइम सेम लगेगा। इसका मतलब है जब ये पार्टिकल यहाँ होगा तब ये पार्टिकल यहाँ होगा। तो Motion कैसा होगा बच्चों, यहाँ से पार्टिकल जा रहा होगा, यहाँ विस्फोट हुआ, ये इधर चलना शुरू करता है, ये इधर चलना शुरू करता है, और दोनों लोग साइमल्टेनियसली यहाँ पहुँचते हैं। तो इस पूरे Motion में, इस पूरे Motion पे बताइए, इस सिस्टम पर क्या मैं कह सकता हूँ कॉन्टिन्यूसली एम जी फोर्स लग रहा है, जहाँ पर एम जो है वो टोटल मास है। अरे बोलिए ना भाई, लग रहा है ना। तो ये बराबर क्या होगा, एम ए सी एम होगा। तो ए सी एम क्या होगा, ए सी एम क्या होगा, जी के बराबर। यानी कि Centre Of Mass अभी भी वैसे ही चलेगा कॉन्टिन्यूसली। बम के एक्सप्लोजन से Centre Of Mass पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? देखो चेक करो, बम के एक्सप्लोजन से कोई एक्सटर्नल फोर्स आएगा क्या बच्चों? नहीं आएगा ना। तो एक्सटर्नल तो एम जी रहेगा ना, यानी कि Centre Of Mass अभी भी वही पाथ फॉलो करेगा जो पहले पाथ फॉलो करता। That means this is the path of centre of mass. जो पार्टिकल ना टूटने पर करता वही Centre Of Mass करेगा। मत क्यों भैया करेगा? इसका मतलब Centre Of Mass यहाँ गिरेगा, यहाँ से रेंज पर। अब बताइए एम बाई टू यहाँ पर है तो अगला दूसरा वाला एम बाई टू कहाँ गिरे ताकि Centre Of Mass यहाँ पर आ जाए बीचों बीच।
ये आर बाई टू है ना, तो ये वाला पॉइंट भी आर बाई टू पर गिरेगा तो काम बन जाएगा ना, इसका मतलब थ्री आर बाई टू पर। देख लो भाई, कोई डाउट आए तो पूछिए, नहीं है नहीं है तो हम आगे बढ़ते हैं। अगली चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है principle of linear momentum conservation. Linear momentum conservation, हाँ बी वन और बी टू का ये एक्सेलरेशन होगा, Centre Of Mass का भी वही होगा, लेकिन Centre Of Mass के से एक्सप्लोजन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चूंकि Centre Of Mass से एक्सप्लोजन में फर्क नहीं पड़ेगा तो Centre Of Mass बिंदास वैसे ही चलता रहेगा जैसा कि एक्सप्लोजन ना होने पर चलता, ये कह रहा हूँ, ठीक है। Principle of linear momentum conservation, Hardik ने कहा ये प्रिंसिपल होता है। हाँ बेटा ये प्रिंसिपल होता है, बिल्कुल होता है, आज की डेट में ये प्रिंसिपल है। क्यों है बताऊंगा, चिंता मत करना, लेकिन आज नहीं बताऊंगा, जब मॉडर्न फिजिक्स पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा। एफ एक्सटर्नल बराबर एम ए सी एम या फिर D P system by D T हमने पढ़ लिया है। अब मैं कहूँ if F external is zero, अगर एफ एक्सटर्नल समेशन ज़ीरो है तो मैं यहाँ से कह सकता हूँ D P system by D T ये भी ज़ीरो होगा, और ये भी ज़ीरो होगा तो पी सिस्टम ये जो है वो कांस्टेंट होगा। ठीक भाई, चलिए समझ में आ गई बात। अच्छा अब आते हैं आगे। In absence of in absence of sigma F external, in absence of sigma F external, statement लिख रहा हूं, linear momentum momentum of a system of particle of a system remains constant. सीधा सीधा यही लिख देता हूँ, ठीक है। अगर एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो लीनियर मोमेंटम क्या रहना चाहिए बच्चों, कांस्टेंट रहना चाहिए, ठीक। In C O M frame momentum will always be zero and kinetic energy will be minimum in this frame, hence conserved. क्या बात है भाई, शाबाश, बहुत बढ़िया। Centre Of Mass के फ्रेम में इन्होंने कहा है एक बात, जिशान ने बहुत अच्छी बात कही, जिशान ने दिल खुश कर दिया मेरा। और जिशान ने बोला है कि सर Centre Of Mass के फ्रेम में क्या होता है ज़रा उस पर देख लेते हैं। मैं याद दिलाता हूँ, पी सिस्टम होता है M into V C M होता है। Centre Of Mass के फ्रेम में Centre Of Mass की वेलोसिटी बोलिए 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 ज़ीरो होगी, ठीक। तो सिस्टम का linear momentum in centre of mass frame is always zero.
ठीक है। और काइनेटिक एनर्जी क्या होती है बच्चों? मिनिमम। ये बात बच्चा ने बताया है, तो बहुत बढ़िया बात बताई है। मुझे लॉ और प्रिंसिपल में मतलब समझ नहीं आया आज तक, बिल्कुल बताऊंगा। एक अभी छोटी सी हिंट दे देता हूं तुमको। फिर छोटी सी हिंट ये है बच्चों कि लॉ जो है वो उसे कहते हैं, लॉ उसे कहते हैं जो फेल हो सकता है, और एक फिजिक्स की एक ही स्ट्रीम तक वैलिड है। फिजिक्स की एक ही स्ट्रीम में वैलिड है। फिजिक्स की एक ही स्ट्रीम का क्या गुरुजी मतलब है? फिजिक्स की एक ही स्ट्रीम का मतलब है बच्चा, तीन तरीके तीन स्ट्रीम है फिजिक्स की, क्लासिकल मैकेनिक्स या न्यूटोनियन फिजिक्स भी कह सकते हैं, classical mechanics better, classical physics better term है, classical physics, quantum physics and relativistic physics, ये तीन मेन फिजिक्स की ब्रांचेस हैं। एक लॉ जो क्लासिकल फिजिक्स में या न्यूटोनियन फिजिक्स में वैलिड होता है वो क्वांटम फिजिक्स में वैलिड नहीं हो हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन प्रिंसिपल वो चीज़ें हैं जो फिजिक्स की तीनों स्ट्रीम में वैलिड है, ठीक है। कैसे वो वो भी बताऊंगा कैसे, ठीक है। अभी फ़िलहाल हम इसको आगे बढ़ते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग सी कहानी है इसके पीछे। अच्छा बच्चों, तो इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन करने जा रहा हूँ, वो ध्यान से सुनना, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बड़े मज़ेदार क्वेश्चन है इस पर बेस्ड, तो वो थोड़ा ध्यान से सुनेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। सब बताएंगे बच्चा कैसे Centre Of Mass है। तो सबसे पहले केस वन हम ले रहे हैं इस पर बेस्ड क्वेश्चंस में। केस वन क्या, वी सी एम बच्चा जीरो है पहली बात तो, मतलब इन सी ओ एम फ्रेम है, इसको यू भी कह सकते हैं, और एफ एक्सटर्नल भी ज़ीरो है। अब एफ एक्सटर्नल अगर ज़ीरो है बच्चों तो हमने क्या पढ़ा है बच्चा पार्टी, पी सिस्टम क्या रहेगा बोलो, कंजर्व रहेगा, क्या रहेगा, कांस्टेंट, ठीक। लेकिन है कितना, ये होता है एम वी सी एम, और वी सी एम कितना है ज़ीरो, तो पी सिस्टम क्या रहेगा ज़ीरो। यानी कि हम उन क्वेश्चंस को पढ़ने जा रहे हैं जिनमें पी सिस्टम ज़ीरो रहेगा, या फिर इसको ये कह सकते हैं कि centre of mass C O M will remain at rest throughout the process, at rest. अभी हम ऐसे क्वेश्चन करने जा रहे हैं, ठीक है। इन क्वेश्चन में क्या पूछेंगे, बहुत सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। पार्टिकल की पोजीशन पूछी जा सकती है, पार्टिकल्स की वेलोसिटीज पूछी जा सकती है। जनरली टू पार्टिकल सिस्टम के ही क्वेश्चन किए जाते हैं। क्वांटम फील्ड और क्वांटम मैकेनिक्स अलग स्ट्रीम है ना, नहीं, ऐसा शायद यूनिवर्सिटी फिजिक्स के स्टार्टिंग में था, नहीं ऐसा नहीं है। स्ट्रीम वर्ड यूज़ कर रहे हो, वहाँ कुछ और वर्ड यूज़ किया होगा। चलिए खैर हम आगे बढ़ते हैं बच्चों। एग्जाम्पल सुनिएगा, एक एग्जाम्पल इस केस वन का ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए ये एक प्लैंक है, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये प्लैंक है मास m का, ठीक है। इसकी लेंथ है L, kept on a frictionless plane, mu बराबर ज़ीरो है बच्चों। यहाँ एक भाई साहब खड़े हैं, ठीक है, भाई साहब का मास है m, भाई साहब का मास कितना है m, ठीक। Initially system is at rest, initially system is at rest, is at rest, initially system rest पर है, ठीक। Now man starts moving on the plank and reaches at the other end, at the other end of the plank, or reach at the other end of the plank. Find displacement of the plank plank in the process. चलिए बताइए फटाफट, क्वेश्चन है आपके सामने और जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए और बताइए कैसे करेंगे, फटाफट बताइए। आर एन राज ने आंसर बता दिया। आर एन राज बहुत फोड़ फोड़ रहे हैं भाई साहब। देखिए जरा ध्यान से बच्चों, अब मैं इसका सोल्यूशन बताता हूँ, ठीक है। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि गुरुजी ये प्लैंक चलेगा क्यों, इसका आंसर दीजिए पहले तो। आपने क्वेश्चन पूछा है कि प्लैंक का डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, तो मेरा क्वेश्चन है कि प्लैंक का डिस्प्लेसमेंट होगा क्यों, आप ये तो बताइए भाई। आप कह रहे हो प्लैंक का डिस्प्लेसमेंट होगा, क्यों होगा? मैं कहा दो तरीके से समझाता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। आदमी को अगर रेस्ट पे है और आगे जाना है तो उसके लिए अपने पैरों के फ्रिक्शन की मदद से ये अपने ऊपर, ये म्यू जीरो यहाँ का है, ध्यान रखिएगा, प्लैंक और फ्लोर के बीच का, आदमी और मैन के बीच का नहीं है। तो आदमी पर फ्रिक्शन फोर्स लगेगा आगे, तो प्लैंक पर फ्रिक्शन फोर्स लगेगा पीछे, आदमी जाएगा आगे, प्लैंक जाएगा पीछे। पार्टिकल डायनामिक्स हम अलग से पढ़ चुके हैं, मतलब जहाँ सिंगल पार्टिकल को हम ट्रीट करते थे वो हम पढ़ चुके हैं। उसमें हम मतलब आदमी को अलग से ट्रीट करना होता था और प्लैंक को अलग से ट्रीट करना होता था, यही सब पढ़ा था हमने, है ना। अब ऐसा नहीं है, अब सिस्टम ऑफ पार्टिकल हम लोग पढ़ रहे हैं। हम पूरे को सिस्टम मानिए सर, अब एक्सप्लेन करिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। आदमी और प्लैंक दोनों को सिस्टम मानिए और हमें बताइए कि ऐसा क्यों हो रहा है। मैं कहा ठीक भाई, बिल्कुल सही क्वेश्चन है आपका। मैं कहा देखिए साहब, इस पूरे सिस्टम को अगर मैं सिस्टम लेता हूँ एम प्लस एम, इसको मैं सिस्टम लेता हूँ, तो इस सिस्टम पर बच्चों हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स बोलिए एफ एच, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में टोटल फोर्स बोलिए आदमी प्लस प्लैंक पर। क्या कोई हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स है? नहीं है। इसका मतलब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मोमेंटम कंजर्व रहेगा, मोमेंटम कंजर्व रहेगा, लेकिन मोमेंटम था कितना? जीरो, तो क्या रहेगा? जीरो, यानी कि centre of mass will remain at rest, will remain at rest, होगा कि नहीं होगा? अच्छा, Centre Of Mass को बच्चों रेस्ट पर रहना है। अब Centre Of Mass को रेस्ट पे रहना है, आदमी को आगे जाना है, Centre Of Mass को रेस्ट पे रहना है, तो इसको पीछे जाना पड़ेगा। क्लियर है भाई, समझ में आई बात? मतलब मतलब ये बच्चों कि अगर ये पीछे ये पीछे डेल्टा are to गया और ये आगे डेल्टा आर वन गया with respect to ground, sir L दिया तो है, दूसरे एंड पर पहुंच गया। नहीं भाई नहीं, ये तो प्लैंक के रिलेटिव्स ने एल ट्रेवल किया है, ग्राउंड के रिलेटिव तो भगवान जाने क्या ट्रेवल किया होगा। मैंने कहा बात तो सही है, लेकिन एक बात ये भी सही है कि M delta R one minus M delta R two ऐसे होंगे ताकि Centre Of Mass शिफ्ट ना करे। याद करे displacement of centre of mass मैंने पढ़ाया था, displacement of centre of mass is M one delta R one plus M two delta R two upon M one plus M two, पढ़ाया था कि नहीं बच्चों? ठीक। अब वो डिस्प्लेसमेंट तो है जीरो, तो M one delta R one minus capital M delta R two बराबर जीरो आ गया। यहाँ तक क्लियर है बच्चों? ठीक है, बहुत अच्छी बात। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे कैसे बढ़ें? अब हम आगे ऐसे बढ़ते हैं बच्चों कि यहाँ पर हम ये देखना पड़ेगा कि ये जो एल दिया है, अगर ये भाई साहब देखना जरा ध्यान से, मान लीजिए ये यहीं तक पहुँचे हों और प्लैंक इतनी देर में यहाँ तक पहुँच गया हो, ठीक है, हाँ, तो ये कितना चले डेल्टा आर वन, और प्लैंक कितना चला डेल्टा are to. तो बताइए जरा डेल्टा आर वन और डेल्टा are to का समेशन किसके बराबर होगा, एल के बराबर होगा कि नहीं होगा? अच्छा, इस बात को आप यूं भी सोच सकते हैं, अनअकैडमी फाउंडेशन पर क्लासेस कब से चालू होंगी? ऑलरेडी चालू हैं बेटा हिमेश, आप पता करें, ऑलरेडी चालू हो चुकी हैं। तो इसको यूं भी सोच सकते हैं, displacement of man with respect to plank equals to displacement of man with respect to plank, displacement of plank man minus displacement of plank. उससे भी किया जा सकता है, उससे भी करके देख लीजिए, सेम चीज आएगी। क्या सेम चीज आएगी? Delta R one delta R one plus delta R two बराबर एल। सॉल्व कर लीजिए और आंसर निकाल लीजिए। तो प्लैंक का डिस्प्लेसमेंट कितना आता है पता है आपको? M L upon M plus L, ये आता है। ये है बच्चों मेथड नंबर वन। अब मेथड नंबर टू बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा जरा। मेथड नंबर टू मेरा ये है, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत मस्त चीज बताने जा रहा हूँ, एकदम मजा आ जाएगा भाई साहब। मेथड नंबर टू ये है कि ये बताओ आ, होना क्या चाहिए, आदमी को फाइनली यहाँ पहुँचना चाहिए और Centre Of Mass को डिस्प्लेस नहीं होना चाहिए। प्लैंक को ऐसे चलना है, प्लैंक को इतना डिस्प्लेस होना है कि आदमी दूसरे एंड पर पहुंचे और Centre Of Mass अपनी जगह से शिफ्ट ना हो। यही है तरीका। मैंने कहा फाइनली मैं इसी सिचुएशन पे पहुंचा दूंगा, फाइनली मैं इसी सिचुएशन पर पहुंचा दूंगा, ठीक है, लेकिन मेरा प्रोसेस दूसरा होगा, लेकिन मेरा मेथड दूसरा होगा। कि क्या गुरुजी? कि देखो मैंने प्लैंक को पकड़ लिया, मैंने एक आदमी से कहा भाई प्लैंक को पकड़ के बैठो, और इससे कहा तू अपनी इच्छा पूरी कर ले मेरे दोस्त। इस भाई ने इच्छा पूरी कर ली, ये भाई यहाँ पर आ गया, ये भाई यहाँ पर आ गया और ये भाई यहाँ पर आ गया। तो मैंने कहा इच्छा पूरी कर ली तूने, इच्छा पूरी कर ली तूने, ये भाई यहाँ पर आ गया और ये भाई ने पकड़ के रखा है कि जाने नहीं दूंगा कहीं पे भी। लेकिन इस वजह से इस वजह से सिस्टम का Centre Of Mass भाई के आगे आने से Centre Of Mass कितना शिफ्ट हो गया, M L upon M plus M, M one delta R one plus M two delta R two upon M one plus M two. याद आया? Centre Of Mass शिफ्ट हो गया क्योंकि ये भाई ने प्लैंक को मूव नहीं करने दिया। अब मैंने इसको डांट लगाई, मैंने कहा भाई ये क्या कर दिया तूने यार, प्लैंक को ऐसा शिफ्ट कर ताकि Centre Of Mass अपनी और पुरानी लोकेशन पे आ जाए, और आदमी से बोल कि चिपका रहे इसी एंड पर, अब नहीं मूव करना है। उसने कहा गुरुजी ये क्या है, Centre Of Mass इतना आगे बढ़ा था, इतना ही प्लैंक को पीछे ले जाऊंगा, तो यही आंसर है प्लैंक का, डिस्प्लेसमेंट ऑफ प्लैंक। चेक कर लीजिए, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है?
अभी क्लासेस के वीडियो नहीं डाल रहे हैं बेटा उस चैनल पर, लेकिन जल्दी आना शुरू हो जाएंगे बच्चा, ठीक है हिमेश। क्या भैया समझ में आया कुछ कि नहीं आया? देख लीजिए। क्या भाई समझ में नहीं आया क्या? आ गया समझ में। चलिए तो फिर मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर बता पाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन वह है ये कि ये प्लैंक है मास एम का, ठीक, किसका है? एम मास का प्लैंक है। यहाँ पर एक आदमी भाई साहब खड़े हुए हैं एम वन मास के, और दूसरे भाई साहब खड़े हुए हैं एम टू मास के, और ये प्लैंक की जो लेंथ है वो एल है, ठीक। System was at rest, at rest, ठीक। Now man move, now man interchange their position on plank, their positions on plank, ठीक। प्लैंक पर अपनी पोजीशन वो चेंज कर लेते हैं। Find displacement of plank, find displacement of plank in the process, of plank in the process. चलिए शुरू हो जाइए, देखते हैं कितने बच्चे बताते हैं। देखें भाई कितना जोर है आपके पास।
चलिए देखते हैं कैसे करना है, ठीक है। मान लीजिए ये वाला इंसान, मैंने कहा एक तीसरे इंसान को मैं लाया और उस तीसरे इंसान से मैंने कहा कि भाई इस प्लैंक को पकड़ के रखो यार, इस प्लैंक को जाना नहीं चाहिए। तो ये भाई बैठ गए प्लैंक को पकड़ करके, ठीक है। फिर मैंने कहा इस भाई से, मैंने कहा यार तू जो है वो अपनी इच्छा पूरी कर ले, और इस भाई से कहा यार तू अपनी इच्छा पूरी कर ले, ठीक। इस घटना से Centre Of Mass शिफ्ट हो गया, कि साहब कितना शिफ्ट हो गया कि एम वन ने डिस्प्लेस किया एल और एम टू ने किया माइनस एल, इसको पॉजिटिव ले लेता हूँ मैं डायरेक्शन को, divided by M one plus M two plus M three, इतना centre of mass positive direction में शिफ्ट हो गया, हो गया। ग्रीन वाले बंदे को कहा अबे ये क्या कर दिया यार, Centre Of Mass शिफ्ट हो गया तेरे चक्कर में, वो नहीं होना था। तो उसने कहा गुरुजी ये बताइए आदमी की पोजीशन अभी क्या क्या रखनी है। मैंने कहा प्लैंक के रिलेटिव अब आदमी को चेंज नहीं होना। उसने क्या किया, फेविकॉल लगा दिया इनके पैरों पे, भाई हिलना नहीं। कहता लो गुरुजी, पूरे सिस्टम को वो इस साइड ले आया, कितना डिस्प्लेस किया, इतना अपोजिट डायरेक्शन में। This is the answer, यही आंसर है बच्चों। देख लीजिए, कोई डाउट आए तो पूछ लीजिए। हाँ बेटा, सक्षम राठी को मैं नहीं पढ़ाया था। चलिए एक क्वेश्चन वा और देते हैं आप लोगों को, ठीक है। ये क्वेश्चन आप करके लाइएगा नेक्स्ट क्लास में, देखते हैं कितने बच्चे करके लाते हैं। ये है एक कैपिटल एम मास की स्क्वायर प्लेट ले लें क्या इसको? हाँ यार स्क्वायर प्लेट ले लेते हैं, थोड़ा सा इजी आंसर हो जाएगा। स्क्वायर प्लेट है एल बाई एल की और एम मास है इसका, है ना। इसके चारों कॉर्नर पर चारों कॉर्नर पर M one, M two, M three और एम फोर बैठे हैं, ठीक है। और ये पूरा का पूरा सिस्टम ऑन आइस है, आइस पर रखा हुआ है, मतलब फ्रिक्शनलेस सरफेस पे। अब ये लोग पार्टी कर रहे हैं, कुछ गेम खेल रहे हैं, डांस वांस कर रहे हैं। तो कुछ पहले रेस्ट पे था सिस्टम, एम वन का मन किया, एम वन ने कहा एम टू की जगह मैं जाऊंगा, एम टू ने कहा मैं एम थ्री की जगह जाऊंगा, एम थ्री ने कहा मैं एम फोर की जगह जाऊंगा, एम फोर ने कहा मैं एम वन की जगह जाऊंगा, ठीक। Assuming this as x and this as y axis, find find displacement vector vector of of square board। जो स्क्वायर बोर्ड है जिस पे लोग खड़े हुए हैं ना बच्चा, उसका कितना डिस्प्लेसमेंट होगा वो आपको बताना है।
ठीक है, अब इसी पे क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं, ध्यान से सुनिएगा। ये क्वेश्चन ख़त्म होगा जिनमें डिस्प्लेसमेंट पूछा गया है, केस वन के ही हैं। केस वन के सेकंड तरीके के क्वेश्चन क्या होता है जिनमें वेलोसिटी पूछी जाती है। कैसे क्वेश्चन देखिएगा जरा ध्यान से। ये प्लैंक है भाई, ठीक है। अच्छा, अब इस प्लैंक पे आदमी सवार है, सवार है जैसे पहले सवार था, ये एम मास का और ये कैपिटल एम मास का सवार है। अब क्वेश्चन सुनना कैसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन है, system was at rest, at rest, now man starts moving, man starts running on the plank, plank with relative velocity, with relative velocity V R, with relative velocity V R. Find velocity of plank, find velocity of plank. आपसे प्लैंक की वेलोसिटी पूछी जा रही है। ये भी आपको होमवर्क दे रहा हूँ बच्चों, और जो पिछला क्वेश्चन है वो तो आपके लिए होमवर्क है ही सही, ये वाला होमवर्क है ही, ठीक है। इन दोनों होमवर्क के साथ हम क्लास आज की एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Tata bye bye.